हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम वेक्टर स्पेस की सेकंड एक्सरसाइज करने जा रहे हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होगी। इसमें थ्योरम्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है और वेक्टर स्पेस में Subspace का कंसेप्ट यहीं से शुरू होता है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहली थ्योरम है हमारे पास कि Subspace का मतलब क्या है। सबसे पहले तो डेफिनेशन समझ लो Subspace की। अगर V over the field F, V मेरे पास वेक्टर स्पेस है over the field F, vector space मैं पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ, पिछले से पिछली वीडियो में हमने डेफिनेशन की थी। V अगर वेक्टर स्पेस है ओवर the field F और V का ही एक सबसेट आएगा मान लो W, ठीक है, जो कि खाली नहीं है, क्योंकि अगर खाली हो तो, तो ये तो ट्रिवियल सब Subspace है ही। तो W पहली बात तो खाली नहीं है और W भी F field का यूज़ करके अगर एक <clears throat> proper vector space बना दे, यानी कि वही वेक्टर स्पेस की दस प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाई कर दे, then W को Subspace बोला जाएगा। Subspace <coughs> Subspace क्यों? क्योंकि ये वेक्टर स्पेस तो है ही, ये खुद भी एक वेक्टर स्पेस है, लेकिन क्योंकि ये बड़े वाले वेक्टर स्पेस का सबसेट है इसीलिए इसको वेक्टर Subspace बोला जाता है। ठीक है, खुद तो ये वेक्टर स्पेस है ही, लेकिन इसको Subspace बोला जाएगा। क्यों? क्योंकि ये वेक्टर स्पेस तो है लेकिन है तो सबसेट V का ना, सबसेट होने के कारण V के कारण इसको Subspace बोला जाएगा ओवर the field F। अब इसका मतलब W भी टोटल वेक्टर स्पेस की दस प्रॉपर्टीज सेटिस्फाई करेगा, लेकिन क्योंकि हमने Subspace प्रूव करना है तो हर क्वेश्चन में Subspace प्रूव करना है तो दस प्रॉपर्टीज थोड़ी ना सेटिस्फाई करेंगे हम, तो दस प्रॉपर्टीज ना सेटिस्फाई करनी पड़े, इसीलिए थ्योरम फर्स्ट जो है हमारी वो सिर्फ है कि दस प्रॉपर्टीज़ को रिड्यूस करके सिर्फ दो प्रॉपर्टीज़ पे लेके आना। ठीक है, तो हमारी फर्स्ट थ्योरम इसी पे बेस्ड है, prove that the non-empty subset W of a vector space V over the field F is subspace of V। कहता है W V का वेक्टर Subspace होगा इफ, अगर क्या होगा, if and only if W is closed under addition। अगर W क्या हो, क्लोज्ड हो addition में and scalar multiplication में, यानी कि सिर्फ दो प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो रही हो, एक तो पहली क्लोजर वाली addition की और दूसरी multiplication वाली जो scalar multiplication की एम वन वाली प्रॉपर्टी होती है, है ना। यानी कि अगर मैं u plus v, u और v दो एलिमेंट लिए हैं मैंने किस में से, अगर हमारे पास u और v दो एलिमेंट्स ले लिए मान लो मैंने w में से, और अगर उन दोनों की एडिशन भी कर दूं तो भी वो किस में होनी चाहिए, w में होनी चाहिए। और एक प्रॉपर्टी multiplication की अगर अल्फ़ा मैंने फील्ड से लिया और अल्फ़ा इंटू you करूं तब भी वो किस में से आए, W में से, वेक्टर स्पेस से W में से आए। अगर ये दो प्रॉपर्टीज़ होल्ड कर गई तो इसका मतलब Subspace बन गया। तो इसका मतलब मुझे सिर्फ दो प्रॉपर्टीज़ को दस के बराबर प्रूव करना है, तो इस थ्योरम में मैं पहले दस प्रॉपर्टीज़ से दो दो प्रॉपर्टीज़ लेके आऊँगी और then दो प्रॉपर्टीज़ से दस प्रॉपर्टीज़ बनाऊंगी, तब जाके कहीं हम बोलेंगे कि ये दोनों प्रॉपर्टीज़ दस का सेट ले लो चाहे दो एलिमेंट्स दो प्रॉपर्टीज़ प्रूव कर दो, बात तो Subspace ही प्रूव होगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो जो शुरुआत है, W is a subspace. अगर W Subspace है तो वो खुद भी एक वेक्टर स्पेस है। Definition of vector space, first और फिफ्थ प्रॉपर्टी, सिक्स्थ प्रॉपर्टी तो ऑलरेडी सेटिस्फाई हो ही जाएगी। तो एडिशन और scalar multiplication तो ऑलरेडी होल्ड करता है। दस प्रॉपर्टी जो होल्ड कर रहा है वो दो प्रॉपर्टीज़ तो होल्ड करेगा ही ना, पहली और छठी। तो इसलिए पहले पार्ट में कुछ भी प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद आता है कन्वर्सली, जो सेकंड पार्ट है इसका, जिसमें हमने दो प्रॉपर्टीज़ के थ्रू दस प्रॉपर्टीज़ सेटिस्फाई करनी है। दो प्रॉपर्टीज़ कौन सी? ये दो प्रॉपर्टीज़ होल्ड कर रही हैं कि अगर अल्फ एक्स और वाई डब्लू का है, अल्फ़ा फील्ड का है, एक्स प्लस वाई करूँगी तो डब्लू को बिलोंग करेगा, अल्फ़ा इंटू एक्स करूँगी तो डब्लू को बिलोंग करेगा। ये मुझे इस पार्ट में गिवन है। प्रूव मुझे क्या करना है, टोटल वो दस प्रॉपर्टीज़, इस दस में से दो तो मिल गई हमें बनी बनाई, पीछे रह गई आठ, आठ प्रॉपर्टीज सेटिस्फाई करनी है। तो सबसे पहला काम मैंने यूनिटी के लिए करा, कहता माइनस वन जो कि फील्ड में तो होगा ही होगा, क्योंकि वन अगर फील्ड को बिलोंग करता ही है और फील्ड के बिना Subspace बन नहीं सकती, तो फील्ड में वन तो आएगा। अगर वन फील्ड में आएगा तो माइनस वन भी फील्ड में आएगा। एक्स जो कि एलिमेंट है डब्लू का, वो डब एक्स एलिमेंट है डब्लू का, तो हमने पढ़ा है कि एफ एक एफ का एक एलिमेंट और डब्लू का एक एलिमेंट अगर मल्टीप्लाई हो तो वो डब्लू का एलिमेंट बनता है। तो इसका मतलब एक्स इंटू माइनस वन करूँगी तो माइनस का एक्स जो आएगा वो डब्लू को बिलोंग करेगा। अब एक्स भी किसका होगा, डब्लू का, और माइनस एक्स भी किसका है, डब्लू का। तो दोनों की फर्स्ट प्रॉपर्टी, दोनों की एडिशन कर दूंगी तब भी क्या मुझको बिलोंग, तब भी मेरा किसको बिलोंग करेगा, डब्लू को। इसका मतलब ज़ीरो बिलोंग्स टू डब्लू, इसका मतलब एडिटिव आइडेंटिटी बिलोंग कर गई हमारे <clears throat> vector space को, ठीक है। ये यहाँ पे एडिटिव इनवर्स तो ऑलरेडी होल्ड कर ही रहा है कि माइनस अगर एक्स डब्लू को बिलोंग कर रहा है तो माइनस एक्स भी डब्लू को बिलोंग कर रहा है, तो मतलब टोटल मिला के चार प्रॉपर्टीज़ हो गई। एसोसिएटिव तो ईजिली हो जाएगी क्योंकि अगर एक्स वाई जेड मेरे डब्लू के हैं तो वो वी के भी तो होंगे, तो एसोसिएटिव तो ऑलरेडी होल्ड करती है। आगे इसके बाद फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ हो गई। इसके बाद मल्टीप्लिकेटिव पे आते हैं। एक कॉम्यूटेटिव रह गई थी, अगर एक्स को एक्स प्लस वाई करूँ चाहे वाई प्लस एक्स करूँ, एक्स वाई अगर मेरे डब्लू में से हैं तो इसका मतलब वी में से भी तो है ही है, क्योंकि डब्लू छोटा है और वी बड़ा है। तो वी के एलिमेंट्स <coughs> जो एक्स वाई हैं उनकी एडिशन भी तो कॉम्यूट करेगी। उसके बाद एडिशन में एसोसिएटिव लिखा है क्योंकि एक्स वाई जेड अगर डब्लू को बिलोंग कर रहे हैं तो W is a vector space, तो ऑल्सो उनकी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड करेगी। इसके बाद ये M one M two M three वाली सारी प्रॉपर्टीज, एम वन तो ऑलरेडी होल्ड करती है, M two property simply hold कर रही है, M two M three M four ये चारों पांचों प्रॉपर्टीज़ होल्ड ऑब्वियसली कर रही हैं क्योंकि अगर एलिमेंट डब्लू का है तो वो ऑब्वियसली we का भी है।
क्योंकि W छोटा है V बड़ा है। तो जो चीज़ W में होल्ड कर रही है ये वाली इक्वेट करने वाली, तो ये V में भी तो होल्ड कर ही रही होंगी। तो इसलिए W मेरा वेक्टर Subspace जो कि है, तो W is a vector subspace, क्योंकि W vector space तो था क्योंकि ये दस की दस प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाई कर रहा है, लेकिन क्योंकि ये V का सबसेट है इसीलिए इसको वेक्टर स्पेस नहीं vector Subspace बोला जाएगा। तो इसी के साथ हमारी फर्स्ट थ्योरम जो है यहीं पे कंप्लीट होती है। बिल्कुल ईजी थ्योरम है। कहाँ हमने दस प्रॉपर्टीज़ प्रूव करके किसी स्पेस को वेक्टर Subspace प्रूव करना था, कहाँ हम सिर्फ दस की बजाय दो प्रॉपर्टीज़ प्रूव करके ही हम सिंपली सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट आगे वाली तीन चार थ्योरम है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम्स हैं, वो तो मस्ट है आपको देख कर एक अच्छे से सीख लेनी चाहिए, क्योंकि एग्जाम में आने के उनके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं।